बच्पन से लेकर हमारे मृत्यू तक हमारे साथ जो कुछ भी गलत गटनाएं घड़ती हैं, जो कुछ भी गलत होता है, वो सब बाते हमारे हिर्दे पटल पर चप जाती हैं, वो हमें हमेशा याद रहती हैं, हम इन्हें चाहकर भी पुला नहीं सकतें, लेकिन जब भी हमारे साथ कोई और नहीं गटना गटती है, या फिर हमारे साथ कुछ गलत होता है, तो हम अपने आप से ये जरूर कहते हैं, कि हमारी तो किस्मत ही खराब थी, हमने तो पूरी कोशिश की थी, या फिर हमारा तो कोई दोश ही नहीं था, और जब हमारे किस्मत ह खराब है तो हम कर ही कह सकते हैं अगर आप भी यही सोचते हैं और यही मानते हैं तो आज की एक आनी आपके लिए ही है बहुत समय पहले की बात है किसी नगरी में एक वेक्ते रहा करता था वो अपनी किसमत को ले कर बहुत रोया करता था उसे लगता था कि उसके किसमत बहुत खराब है और भगवान ने ना जाने क्यों उसके किसमत ऐसी लिखी है एक दिन वो व्यक्तिक सडक से होकर गुजर रहा था तबी उसने देखा कि एक बहुत बिख्षू ध्यान में लेन बैठे हुए है वो उन बहुत बिख्षू के पास पहुँच गया और उनसे कहने लगा कि हे गुरूवर क्या आप मेरी मदद कर सकते हैं इस पर बहुत बिख्षू कहते हैं कि बताओ तुम्हे क्या समस्या है और तुम्ही यहां पर क्यों आई हो वो वेक्ति बहुत बिख्षू से कहता है कि हे गुरूवर मैं बहुत दुखी हूँ बहुत परेशान हूँ मैं जो कुछ भी करता हूँ, सब कुछ उल्टा ही हो जाता है जो कुछ भी करने की कोशिश करता हूँ, वो सब खराब हो जाता है मेरे हाथों द्वारा क्या हुआ हर काम पूरी तरह से बिगड़ जाता है फिर चाहे मैं उस काम को कितनी भी अच्छी तरह से क्यों न कर लूँ कितना भी मन लगा कर क्यों न करूँ लेकिन वो काम कभी भी सफल नहीं उपाता मेरी किस्मत मेरा साथ ही नहीं देती है और मैं आज इसी लिए आपके पास आया हूँ मैंने सुना है कि आप सभी समस्याओं का समाधान कर देते हैं तो आज आप मेरी समस्या का समाधान कर दीजी मेरे इस फोटी किस्मत का कोई उपाय बताईए मेरी किस्मत इतनी खराब क्यों है क्या आप मेरे इस फोटी किस्मत का इलाज कर सकते हैं इसे ठीक कर सकते हैं, वो बोध बिख्शू, उस आदमे की सारी बाते ध्यान पूर वक्स सुन रहे थे, और फिर वो बोध बिख्शू सुवेक्ति से कहते हैं, फोटी किस्मत, कहां है तुम्हारी फोटी किस्मत, और तुम्हें कैसे पता कि तुम्हारी किस्मत फोटी हुई है इसका जवाब देते हुए, वो आदमी बहुत बिख्शू से कहता है अगर मेरे हाथों से कोई काम बन ही नहीं रहा है मैं जिस काम को भी हाथ लगाता हूँ, वो सारा काम बिगड जाता है फिर मैं चाहे कितनी भी मेहनत क्यों ना कर लूँ मैं चाहे कुछ भी कर लूँ, मैं किसी भी कार्य में सफल नहीं हो पता तो इसका क्या आर्थ हुआ, क्या मेरी किस्मत भोटी हुई नहीं है जब मैं पैदा हुआ, तो मेरे माता पिता गुजर गई पास के ही एक नाथासरम ने मुझे गोद ले लिया था मेरा पालन फोशन वहीं पर हुआ, और जब मैं बढ़ा हो गया तो मुझे एक लड़की से प्रेम हो गया लेकिन उस लड़की ने भी मुझे दोखा दे दिया उस लड़की ने किसी और से विवाह कर लिया इस सब देखकर मैं पूरी तरह से टूट चुका था मेरा आत्मिश्वास पूरी तरह से बिखर चुका था जैसे तैसे मेरे मित्रों ने मुझे संबाला उन्होंने मुझे समझाया कि मुझे आगे बढ़ना चाहिए मुझे इन सब चीजों को भूल जाना चाहिए मैंने आगे बढ़ने की कोशिश की मैंने अपने एक मित्तर के साथ मिलकर एक छोटा सा व्यापार सुरू किया लेकिन यहाँ पर भी मेरे किस्मत ने मेरा साथ नहीं दिया मैंने जिसके साथ वो व्यापार सुरू किया था मेरे उस मित्तर ने सारा व्यापार मुझसे हड़प लिया और मुझे उस वयापार से बेदखल कर दिया मैं एक बार फिर से पोरी तरह से तूट चुगा था मेरे मन में अब केवल एक ही ख्याल था मेरे इस तरह जीने का क्या आर्थ है किया मेरी किस्मत केवल दोगा खाने की है क्या मुझे जीने का कोई हग नहीं क्या मुझे खुश्या पाने का कोई यग नहीं, क्या मेरी किस्मत भूटी हुई नहीं है, क्या आप मेरी इस किस्मत को ठीक कर सकते हैं, इस पर वो बहुत भिख्षू उस आदमी से कहते हैं, कि अच्छा ये बात है, तो बताओ कहा है तुम्हारी ओ भूटी किस्मत, लाओ मु एकती कहता है ये बंते आप ही कैसी बातें कर रहे हैं बहला मैं अपनी किस्मत आपको कैसे दे सकता हूं किस्मत कोई ऐसे चीज तो है ही नहीं कि मैंने निकाली और आपको दे दी वो तो दिखाई तक नहीं देती है क्या आप ये बात समझ पा रहे हैं कि आप क्या कह रहे हैं इस पर उस बहुत बिख्षों ने कहा जब तुम्हें किसमत दिखाई है नहीं देती और ना तुम इसे लेकर के गूम सकते हो तो फिर तुम्हें कैसे पता कि तुम्हारी किसमत पोटी हुई है फिर तुम्हें कैसे पता कि तुम्हारी किसमत खराब है इस पर ओ वेक्ति कहता है हे गुरूर मेरे साथ सब कुछ हो चुका है मेरा सब कुछ बर्बाद हो चुका है उसके बाद भी आप ये कह रहे हैं कि मेरे किस्मत खराब नहीं है मेरे साथ कभी भी कुछ भी अच्छा नहीं होता मैं जो कारे करने जाता हूँ सब कुछ कड़बड हो जाता है अगर मेरी किस्मत सही होती तो मेरे सारे कारे सफल होते मुझे अपने वयापार में भी दोखा नहीं मिलता तो क्या आप कोई ये नहीं लगता कि मेरी किस्मत खराब है इस पर वो बहुत बिख्षों उस आदमी से कहते हैं बनते मुझे तो तुम बिलकुल ही ठीक नजर आते हो तुमारा हाथ पैर पूरा शरीर पूरी तरह से स्वस्त नजर आ रहा है तुम अभी भी ठीक हो चल फिर रहे हो जीवन जी रहे हो सांस ले रहे हो और तुम अभी तक मरे भी नहीं हो तो फिर तुम्हारी किसमत कैसे खराब हो सकती है यदि तुम्हारी किसमत खराब होती तो तुम बीमार होते या फिर तुम्हारे सरीर का कोई अंग पूरे तरह से काम नहीं कर रहा होता या फिर तुम्हारे सरीर का कोई अंग होता ही नहीं क्या फिर हो सकता है कि तुम मृत्यों को भी प्राप्ट हो जाते लेकिन जहां तक मैं देख पा रहा हूँ ऐसा तो कुछ भी नहीं है फिर तुम कैसे कह सकते हो कि तुम्हारी किसमत खराब है इस बार वो वेक्ती जला कर बोध बिख्शू से कहता है हे गुरुवर लग रहा है आपको मेरे बात समझ में नहीं आ रही है मैंने आज तक जो भी कारे करे हैं उन सभी कारियों में जो भी पूंजी मैंने लगाई है उस सब कुछ दूब चुकी है नश्ट हो चुकी है और उसके बाद मैंने जो करजा लिया था उस करजे का पहाड मे मेरे ऊपर है सारे कर्जदार मेरे घर खडए रहते हैं करजा लेने के लिए और मुझे दंकिया देते रहते हैं और सबी ने मिलकर मेरा घर मुझे छीन लिया क्योंकि मैं उनका पैसा वूंने वापस नहीं लोटा चका और इतना ही नहीं वो लोग अभी भी मेरे पीछे पड़े हुए हैं कि मैं उनका पैसा लोटा दूँ लेकिन जिस वयापार में मैंने वो पैसे लगाए थे वो वयापार तो किसी और ने हड़प लिया और जब मैं अपने उस मित्र से पैसे मांगता हूँ तो वो भी मुझे पैसे देने से इंकार कर देता है अब बताईए मैं उनका करजा कैसे लोटा हूँ मैं भला कहा आ जाओं अब मेरे पास तो कोई घर भी नहीं बचा तो फिर इन हालातों में मैं ये कैसे कह सकता हूँ कि मेरी किसमत सही है इस पर वो बहुत भिख्षो उस वेक्टी से कहते है कि अच्छा ये बात है इसका मतलब की समस्या बहुत कमपीर है तब ही वो वेक्टी कहता है हाँ बिलकुल सही अब आपने बिलकुल सही समझा है मैं इस समय बहुत ही दुखी हूँ मैं अपने जीवन के बहुत बुरे दोर से गुजर रहा हूँ और मेरी हालत अब मेरे काबु में नहीं है अब आप ही मेरा आखरी सहारा है किरप्या करके मुझे कोई उपाय बताईए पर वो बहुत बिख्षो उस वेक्टी से फिर कहता है कि ये तो अच्छी बात है कि तुम जीवित हो और तुमारी किस्मत अच्छी है कि तुम अपने इन हालातों का सामना करने के लिए जी रहे हो और तुम अपने इस जीवन के समस्याओं का खल भी कर सकते हो इस पर वो वेक्टी दुखी मन से कहता है कि हे गुरूवर लगता है अभी भी आप मेरे बात समझ नहीं पाए इस पर वो बहुत बिख्शू उस वेक्टी से कहता है कि नहीं मैं तुमारी बात को अच्छी तरह से समझ चुका हूँ लेकिन तुम मेरे बातों को नहीं समझ पा रहे हो इतना कहकर वो बहुत बिख्शू उस वेक्टी का हाथ पकड़ कर एक नदी की किनारे ले जाते हैं और उस आदमी से कहते हैं कि बनते हैं इस नदी को ध्यान से देखो तुमें क्या दिखाई दे रहा है वो आदमी कहता है कि नदी जोरों से बह रही है इसका भाव बहुत तेज है तब वो बहुत बिख्शू उस आदमी से कहते हैं कि यदि मैं किसी पेड़ का एक पत्ता इस नदी में गिरा दू तो वो किस दिख्शा में बैता हुआ जाएगा वो आदमी कहता है कि हे गुरोवर जिस दिख्शा में नदी बह रही है ठीक उसी दिख्शा में वो पत्ता भी चला जाएगा तब वो बहुत बिख्शू उस आदमी से कहते हैं कि बिलकुल सही कहा है तुमने अब बताओ मुझे कि इस पत्ते की किस्मत किसके हाथों में है इस पर वो आदमी कहता है हे गुरोवर उस पत्ते की किस्मत इस नदी के हाथों में है वो जहाँ चाहे इसे बाग कर ले जा सकती है क्योंकि इसका बाव बहुत तेज है तब वो बहुत भिख्षू मुस्कुराते हुए उस आदमी से कहते हैं और मान लो कि उपत्ता सिर्फ मेरे हाथों में ही है और मैं चाहे उसे नदी में फेंकू या ना फेंकू तो बताओ उस पत्ते की किस्मत क्या होगी इसका जवाब देते हुए वो आदमी कहता है कि इस हिसाब से तो पत्ते की किस्मत आपके हाथों में हुई आप चाहे तो उसे नदी में फेंक सकते हैं या फिर आप चाहे तो उस पत्ते को कहीं और भी फेंक सकते हैं इस पर वो बहुत बिख्षो, मुस्कुरा कर उस आदमी से कहते हैं, इस पत्ते की किस्मत ना तो नदी के हाथों में हैं और ना ही मेरे, क्योंकि मैं चाहे कितने भी कोशिश कर लो, यदि एक पत्ता किसी व्रिक्ष से तूर चुका है, तो वो आज नहीं तो कल सोख ही जाएग जब तक वो पत्ता किसी पेड से चुड़ा हुआ है, तब तक उसे भोजन मिल रहा है, पुर्जा मिल रही है, लेकिन जैसे ही वो पत्ता पेड से अलग हो जाता है, तो उसे ये सब मिलना बंद हो जाता है, तो अब बताओ, उसकी किस्मत अच्छी है या बुरी, तब वो आ बोजन और उर्जा दोनों हे मिल रहे थे, इस कारण से वो फल फूल रहा था, लेकिन पेड़ से अलग होने के बाद, उसे वो बोजन और उर्जा प्राप्त नहीं होगी, तब ही वो बोध बिख्शू, एक डाली से एक पत्ते को तोड़ कर कहता है, ये पत्ता मेरे हाथ में है और ये अभी तक सोखा भी नहीं है, इसके अंदर अभी भी उर्जा है, बोजन है, जिससे वो अभी भी कुछ कर सकता है, इसमें अभी भी जीवन बाकी है, तब ही अचानक जोर की हवा चली, और उन गुरुवर के हाथों से वो पत्ता उड़कर थोड़ी दूरी पर जा गि जीका, यदि ये पत्ता अभी तक उस पेड से जुड़ा हुआ होता, तो उतनी दूर उड़कर कभी नहीं जा पाता, आज ये पत्ता पेड से अलग होकर पूरी तरह से सोतंत्र हो चुका है, और इसने अभी अभी उड़ने का आनंद भी उठाया है, जो ये पेड पर रहकर कभी नहीं कर सकता था, इतना कहते हुए, वो बहुत बिख्शू उस पत्ते के पास पहुँचे, और उस पत्ते को उठाकर नदी में फेड दिया, और उस आदमे से कहा, इसकी किसमत कैसी है, इस पर वो आदमे उन बहुत बिख्शू से कहता है, अब इसकी किसमत बहुत अच हुआ जाएगा इसे कोई रोक नहीं सकता इसका जवाब देते हुए बहुत बिख्षु कहते हैं ये पत्ता नदी में तैरने का आनंद जरूर ले रहा है लेकिन साथ ही साथ ये अपने उपर ना जाने कितने ही छोटे-छोटे जीव जन्थुओं को बचाएगा उनको जीवन पहुचान देगा और ना जाने कितने ही जीव जन्थुओं को ये एक किनारे से दूसरे किनारे तक पहुचाने में उनकी मदद भी करेगा इसके बाद वो बहुत बिख्षु फिर से उस आदमे से पूचते हैं कि अब बताओ पत्ते की किसमत कैसी है तो वो आदमे कहता है कि ही गुरुवर अब तो इसके किसमत बहुत अच्छी है क्योंकि ये किसी की काम आ रहा है और ये किसी का जीवन भी बचा रहा है इसलिए इसकी किसमत तो बहुत अच्छी हो गई पर मेरी किसमत वो कैसे अच्छी होगी ये तो आपने कुछ बताया ही नहीं तब वो बहुत ब करते हो, तो पहले तुम मुझे ये बताओ, कि तुम किस दिशा में अच्छी तरह से तेर सकोगे? इस पर वो आदमी जवाब देते हुए कहता है, कि गुरुवर, जिस दिशा में नदी बह रही है, उसी दिशा में तेरना आसान होगा, और मैं उस दिशा में आसानी से तैरता हुआ चला जाओंगा उस आदमी की ये बाते सुनकर बहुत बिख्षू कहते हैं और यदि मान लो कि तुम्हें इस नदी के बाहों के विपरीत दिशा में तैरना हो तब तुम क्या करोगी क्या तुमारी किस्मत तब भी अच्छी होगी वो आदमी कहता है कि नहीं गुरूवर तब तुम मुझे और ज्यादा मेनत करने पड़ेगी तब मेरी किस्मत बला अच्छी कैसे हो सकती है उस आदमी का ये जवाब सुनकर वो बहुत बिख्शूस आदमी से कहते है और यदि मान लो कि तुमारे हाथ पैर नहीं है और फिर भी मैं तुमें कहूँ कि तुम इस नदी की विपरीत दिशा में तैर कर अपने लक्षे तक पहुचो तब तुमारे मन में क्या ख्याल आएंगे और तुमारे किसमत कैसी होगी इस पर हुआ आदमी कहता है कि ये गुरुवर अगर मेरे हाथ पैर ही नहीं होंगे तुमें विपरीत दिशा में तैर कर अपने लक्षे तक कैसे पहुचूँगा अगर मेरे हाथ पैर सही सलामत होंगे तो हो सकता है कि मैं विपरी दिशा में तैर कर अपने लक्षे तक पहुँच जाओ भले ही उसमें समय थोड़ा ज्यादा लगे लेकिन यदि मेरे हाथ पैर ही नहीं होंगे तो बला मैं कैसे पहुचूँगा तो ऐसे में मेरे किसमत तो और ज्यादा बुरी हो गई तब वो बहुत बिख्षोस आदमे से कहता है कि अब तुमें ये समझ में आया कि तुमारी किसमत अभी भी अच्छी है पहले भी अच्छी थी और आगे भी अच्छी ये रहेगी बस तुम्हारे अंदर एक छोटी सी तकलिप ये है कि जो भी समस्या है जो हमारे सामने आ रही है उन समस्याओं का तुम सामना नहीं करना चाहते हो लेकिन जिन समस्याओं को तुम पीछे छोड़ कर भागने की कोशिश कर रहे हो वो समस्यां तुम्हारे साथ ही चल रही है जैसे कि मान लो यदि इस नदी का भाव और ज्यादा तेज हो जाए तो तुम्हें इस नदी के विपरीत दिशा में तैरने में कितनी मेहनत करनी पड़ेगी वो आदमी कहता है ए महराज तब तो मुझे अत्यदिक मेहनत करनी पड़ेगी और मुझे बहुत ज्यादा थकान भी होगी लेकिन किसी ना किसी तरह मैं अपने लक्षे तक पहुँच जाओगा तब वो बहुत बिख्शू उस आदमी से पूछता है अच्छा मान लो नदी का भाव और भी ज्यादा तेज हो जाए तो क्या तुम नदी की विपरेत दिशा में तैरना पसंद करोगे वो आदमी कहता है नहीं नहीं गुरु देव मैं तो इस नदी में उतरने का सोचूंगा भी नहीं विपरेत दिशा में तैरना तो दूर की बात रही आखिर में अपनी सभी बातों का निचोड निकालते हुए वो बहुत भिख्शोस आदमी से कहते हैं कि ठीक उसी प्रकार जब हमारे जीवन में अत्य दिक कटनाई या अत्य दिक परेशानिया आती है जो नदी के तेज भाव की तरह होती है और जब हमें ये घेर लेती है तो हमें कुछ भी समझ नहीं आता और हम इनसे भागने की कोशिश करते रहते हैं हम इनका सामना कभी करना ही नहीं चाहते लेकिन तुमें ये ध्यान रखना चाहिए कि जब भी तुम्हारे सामने ऐसी परिस्थिती आए कि तुम्हें लगे कि तुम्हारे हाथों में कुछ नहीं है तब तुम्हें नदी की दिशा में बैकर अपने लिए एक सुरक्षित स्थान खोजना चाहिए क्योंकि उस समय तुम्हारा ध्यान के ओल अपनी रख्षा पर होना चाहिए क्योंकि जिसकी रख्षा तुम्हें करनी है वो है तुम्हारा जीवन यदि तुम्हारा जीवन तुम्हारे साथ रहेगा तो आज नहीं तो कल ये तेज भाव जरूर शान्त हो जाएगा और नदी का भाव भी हमेशा के लिए एक जैसा नहीं रहेगा उससे आज नहीं तो कल थमना ही पड़ेगा और जब नदी का भाव कम हो जाएगा तब तुम चाहो तु नदी के विपरीत दिशा में तैर सकते हो और फिर तुम जैसा चाहो वैसा मुकाम हासिल कर सकते हो तो अब मुझे बताओ क्या तुम्हें अभी भी ये लगता है कि तुम्हारी किसमत खराब है या फिर तुम्हारी किसमत अभी भी फूटी हुई है ये कहकर वो बहुत बिख्शू जोर जोर से हसने लगते है और ये सुनकर वो आदमे भी जोर से मुस्कुरा उठा और उनसे कहता है कि हे गुरूर आप सही कहते है मेरे किसमत पहले भी अच्छी थी आज भी अच्छी है और आगे भी अच्छी ही रहेगी मैं पूरी तरह से सुष्थ हूँ, मेरे हाथ पैर सही सलामत है, मेरा जीवन मेरे साथ है, मेरे पास है, और मैं सासे भी ले रहा हूँ हाँ मेरे पास घर नहीं बचा, लेकिन फिर भी अभी मेरे पास कुछ पैसे बचे हैं, खाने के लिए बोजन हैं, पहनने के लिए अच्छे कपड़े हैं, जिनकी मदद से मैं एक बार फिर से अपने उन मुकामों को हासिल कर सकता हूँ जो चला गया, बुद्धिमान उसका शोक नहीं करते, और आने वाले कल की जिन्ता कर्म योगी नहीं करता, अगर मैं बीते हुए कल के शोक में डूब गया, तो मैं कभी आगे नहीं बढ़ पाऊँगा, मुझे उस सब कुछ चाहिए जो मैं पाना चाहता हूँ मैं उसकी तलास में अब आगे बढ़ना चाहता हूँ, मैं वो सब फ्राप्ट करना चाहता हूँ, और मैं वो फ्राप्ट करके ही रहूँगा, क्योंकि अब मैं उस पेड से अलग हो चुका हूँ, जो मुझे बांदे हुए थी, मुझे रोके हुए थी, लेकिन अब मैं उस अलग हो चुका हूँ और अब मेरे पास एक ऐसा सुनहरा मौका है जिससे मैं अपने जीवन को सवार सकता हूँ उसे निखार सकता हूँ इतना कहे कर वो आदमी उस बहुत बिख्षु को प्रणाम करता है और अपने मार्ग पर आगे की और निकल पड़ता है और वो बहुत बि चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस कर देना ये कोई ओर नहीं है ये एक रिक्वेस्ट है माल लीजिए तो दोस्तों मिलते हैं अगली कहाने में तब तक के लिए अपना ख्याल रखें